इसको और अच्छे के तरीके से समझाने के लिए आइए एक और एग्जांपल लेते हैं। सबसे बड़ा और कॉम्प्लेक्स डी एफ ए, इस तरह का इतने सारे स्टेट्स वाला डी एफ ए एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि it it takes time to do that, right. चलिए, तो मान लीजिए मुझे एग्जाम में ये दिया गया है बहुत बड़ा, राइट। आप देख सकते हो कितने स्टेट से, जीरो से लेकर के नौ, टोटल दस स्टेट है इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्विकली इसका ट्रांजिशन टेबल बना लेता हूँ। Q zero one two three four five six seven eight और नाइन। यहाँ पर हम बोलेंगे डेल्टा ऑफ क्यू कॉमा, कौन सा सिंबल है, एक है ए और दूसरा है delta of Q comma symbol B. चलिए जीरो में से ए आए तो मैं जा रहा हूँ एक पे, बी आए तो नाइन पे, वन नाइन। एक में से ए आए तो आठ, एट, और बी आएगा तो मैं जा रहा हूँ दो पे, एट एंड टू। दो में से ए आए तो तीन, बी आए तो दो, तीन में से ए आए तो दो, बी आए तो चार, चार में से ए आए तो पाँच और बी आए तो आठ, पाँच में से ए आए तो चार और बी आए तो पाँच, छः में से ए आए तो सात और बी आए तो पाँच, that is seven five. Seven में से ए आए तो छः और बी आए तो पाँच, सो सिक्स फाइव। एट में से ए आए तो एक और बी आए तो तीन, सो वन थ्री। और नाइन में से ए आए तो सेवन और बी आए तो एट। सो इस तरह का <coughs> मान लीजिए टेबल मैंने बना दिया। अब टेबल बनाने के बाद सबसे पहला काम क्या करेंगे हम, पार्टीशन पी जीरो दो सेट में हम डिवाइड करेंगे। One will be the set of all accepting states and second will be the set of non accepting state. तो सारे एक्सेप्टिंग स्टेट्स को मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ थ्री। अब देखें एक्सेप्टिंग स्टेट है three four eight nine, three four eight और नाइन। और दूसरी ओर मैं सारे नॉन एक्सेप्टिंग स्टेट्स को लिखूंगा जो कि है इसके अलावा सारे zero one two five six seven और एट और नाइन यहाँ पर है, right. So zero one two three four five six seven eight and nine, right. तो सारे स्टेट्स यहाँ पर हमने लिख लिए। अब हम क्या करेंगे, <coughs> next step is P one.
ये वाले सेट पे कॉन्सेंट्रेट करेंगे। इसकी सारी पेयर, जितनी भी पेयर पॉसिबल है उन पेयर को चेक करेंगे और हम देखेंगे भाई डिस्टिंग्विशेबल स्टेट्स है कि नहीं है। चलिए सबसे पहले तीन और चार को चेक करते हैं। थ्री एंड फोर, तीन में से ए आए तो हम दो पे जा रहे हैं, मतलब इस वाले सेट पे जा रहे हैं, और चार में से ए आए तो मैं पाँच पे जा रहा हूँ, मतलब इस वाले सेट पे ही जा रहा हूँ। बी आए, तीन में से बी आए तो मैं चार पे, चार में से बी आए तो आठ पे, तीन में से बी चार और चार में से बी आए तो आठ, मतलब दोनों का आंसर बी के लिए सेम सेट में है, दोनों का आंसर ए के लिए भी सेम सेट में है, राइट। तो नेक्स्ट स्टेट में, नेक्स्ट स्टेप जो है इसमें तीन और चार सेम सेट में रह सकते हैं। अब तीन और आठ की बात करते हैं। चलिए तीन में से ए आए तो दो, बी आए तो चार। चलिए पहले मैं ये ड्रॉ कर देता हूँ। ए आए तो दो और बी आए तो चार। <coughs> अब आठ में से ए आए तो एक, आठ में से ए आए तो एक, मतलब हम तीन और आठ में से ए आए तो सेम सेट में जा रहे हैं, और बी आए, आठ में से बी आए तो तीन, तीन और आठ में से बी भी आता है तो भी हम सेम सेट में रह रहे हैं, मतलब दोनों का आंसर बी के लिए सेम सेट है। Yes, so in the next step we are not going to partition them and this can be together, right. अब आप फोर एट के तीन एट सेम सेट में रहेंगे नेक्स्ट स्टेप में, थ्री फोर भी रहेंगे तो फोर एट भी रहने ही वाले हैं, तो इसको चेक करने की जरूरत नहीं है, राइट। अब मैं थ्री नाइन को चेक करता हूं। चलिए तीन में से ए आए तो हम बोल रहे हैं दो वाले, मतलब इस वाले सेट में जाएंगे। नाइन में से ए आए तो मैं जाऊंगा सेवन पे <coughs> इस वाले सेट में, राइट। अब बी आए, मतलब दोनों का आंसर सेम है, सेम सेट में सेट में जाने का बोल रहे हैं। अब तीन में से ए आए तो सॉरी तीन में से बी आए तो बोल रहा है हम जाएंगे चार पे, मतलब इसी सेट में रहेंगे। और नाइन में से बी आए तो वो जा रहा है आठ पे, मतलब इसी सेट में रहने को बोल रहा है। तो ये नाइन भी नेक्स्ट स्टेट स्टेप जो हमारा है पार्टीशन, उसमें भी सेम सेट में रहने वाला है। तो यहाँ पर कोई पार्टीशन पी वन में हम नहीं करने वाले हैं। अब आए बात करते हैं zero one two five six seven की। चलिए अब बात करें मैं ज़ीरो की, तो ज़ीरो और वन की बात करते हैं। ज़ीरो में से ए आए तो वो बोल रहा है वन पे जाएंगे, मतलब यहाँ पर, और वन में से ए आए तो हम जा रहे हैं आठ पे। आप देखें <coughs> जीरो और वन का आंसर ए के लिए, सिंबल ए के लिए अलग अलग हुआ। जीरो बोल रहा है मैं इस सेट में रहने को चाहता हूं, जबकि वन बोल रहा है मैं इस सेट में जाने को बोल रहा हूं। तो हम क्या करेंगे, उन दोनों को अलग कर देंगे, ठीक है। तो अब उन दोनों के साथ कौन कौन आएगा हमें नहीं पता है, तो इसलिए मैं ये ऐसा लिख के छोड़ देता हूँ, भाई जीरो के साथ कौन आएगा वो लिस्ट हम बाकी फिल करेंगे और वन के साथ कौन आएगा वो बाद में फिल करेंगे, ठीक है। तो ये जीरो वन का काम खत्म। अब बी को चेक करने की ज़रूरत नहीं है। किसी सिंबल के लिए अगर हम अलग अलग सेट में जा रहे हैं तो दूसरे सिंबल के लिए चेक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो जीरो वन का हो गया। अब जीरो टू का चेक करते हैं। तो जीरो बोल रहा है वन आएगा, सॉरी ए आएगा तो मैं स्टेट वन में जाऊंगा, मतलब इसी सेट में मैं रहूंगा। और दो बोल रहा है ए आएगा तो मैं तीन पे जाऊंगा, मतलब दो यहाँ पर जाने की बात कर रहा है, राइट। मतलब दो को भी हम जीरो के साथ नहीं रखेंगे। क्या दो को हम वन के साथ रख सकते हैं नेक्स्ट पार्टीशन में? तो उसे चेक करने के लिए भाई अब हम वन और दो की कंपेयर करेंगे, राइट। वन बोल रहा है ए आएगा तो मैं आठ पे जाऊंगा, मतलब इस वाले सेट में, और दो बोल रहा है ए आएगा तो मैं तीन पे जाऊंगा, मतलब इसी सेट में मैं जाऊंगा। मतलब ए के लिए दोनों का आंसर सेम है, तो हम बी के लिए भी चेक करेंगे। जितने भी सिंबल है सभी के लिए सेम आंसर आना चाहिए, और किसी एक के लिए भी आंसर गलत आ गया तो तुरंत उसे सेपरेट कर देंगे, भले ही बाकी सारे में आंसर सेम हो। बी के लिए चेक करता हूँ, एक बोल रहा है बी आएगा तो मैं दो पे जाऊंगा, मतलब सेम सेट में रहूंगा। दो बोल रहा है बी आएगा तो मैं दो पे ही रहूंगा, मतलब सेम सेट में रहूंगा। तो ए के लिए भी दोनों का आंसर सेम था और बी के लिए भी दोनों का आंसर सेम है। तो हम नेक्स्ट, इतना मुझे समझ में आया कि इस दो को नेक्स्ट पार्टीशन में जीरो से अलग करना है लेकिन वन के साथ रखना है, तो हम उसे यहां पर डालेंगे, समझे, राइट। अब आए दोस्तों बात करते हैं पांच की, जीरो और पांच की। हमें सारी पॉसिबिलिटीज चेक करनी है, राइट। जीरो और पांच की बात करते हैं। जीरो बोल रहा है ए आएगा तो मैं वन पे रहूंगा, मतलब इस वाले सेट में। पांच बोल रहा है ए आएगा तो मैं चार पे जाऊंगा, मतलब यहां पर जाऊंगा दूसरे सेट में। तो जीरो और पांच को अलग करना है, राइट। इतना समझ में आ गया। अब पांच को क्या हम इस एक और दो के साथ ले सकते हैं, ये चेक करते हैं। तो इसके लिए आए, किसी एक के लिए चेक करेंगे तो दूसरे के लिए करने की जरूरत नहीं है। तो मान लीजिए मैं वन और फाइव को चेक करता हूँ, ठीक है। तो एक में से ए आया तो वो बोल रहा है हम इस वाले में जाएंगे, और पाँच में से ए आया तो वो बोल रहा है हम चार पे जाएंगे। पाँच में से ए आया तो चार पे, मतलब तो ए के लिए दोनों का आंसर सेम है। बी के लिए चेक करते हैं, एक में से बी आया तो हम जा रहे हैं दो पे, और पाँच में से बी आया तो हम जा रहे हैं पाँच पे, मतलब सेम सेट में। ए के लिए भी दोनों का आंसर सेम है, बी के लिए भी दोनों का आंसर सेम है। तो नेक्स्ट पार्टीशन में मुझे इतना पता चला कि भाई पाँच को ज़ीरो के साथ मैं नहीं डाल सकता, लेकिन पाँच को हम वन और टू के साथ डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर डाला फाइव। चलिए <coughs> इतनी चीज़ हो जाने के बाद अब चेक करते हैं ज़ीरो और सिक्स को। अब ज़ीरो और सिक्स को चेक करते हैं। ज़ीरो क्या बोल रहा है, ए आएगा तो मैं एक पे जाऊंगा, ए आएगा तो मैं यहाँ पर जा रहा हूँ। छः बोल रहा है ए आएगा तो मैं सात पे जाऊंगा, तो सेम सेट में रहने को बोल रहा है। ए आएगा तो दोनों ही इसी सेट में रहने का बोल रहा है। अब बी के लिए चेक करते हैं, जीरो बोल रहा है बी आएगा तो मैं नौ पे जाऊंगा ये वाले सेट में। सिक्स क्या बोल रहा है, बी आएगा तो मैं पाँच पे जाऊंगा। सिक्स बोल रहा है बी आएगा तो मैं पाँच पे जाऊंगा। तो इसका मीनिंग ये हुआ कि ए के लिए इन दोनों का आंसर सेम है, लेकिन बी के लिए दोनों का आंसर अलग अलग है। जीरो बोल रहा है बी आएगा तो मैं इस वाले सेट में जाऊंगा, जबकि सिक्स बोल रहा है बी आएगा तो मैं इसी सेट में रहूंगा, राइट। तो जीरो और सिक्स को हमें सेपरेट करना होगा, इतना समझ में आ गया नेक्स्ट पार्टीशन में। लेकिन क्या हम इस सिक्स को वन टू फाइव के साथ डाल सकते हैं? तो मान लीजिए मैं वन और सिक्स के लिए चेक कर दूं तो मुझे पता चल जाएगा। चलिए तो मैं वन और सिक्स को अभी चेक करता हूं। वन बोल रहा है ए आएगा तो मैं आठ पे जाऊंगा, जबकि छः बोल रहा है ए आएगा तो मैं सात पे रहूंगा। मतलब <coughs> ए के लिए वन बोल रहा है मैं इस सेट में जाऊंगा, सिक्स बोल रहा है मैं इसी सेट में रहूंगा। तो ये दोनों नेक्स्ट जो हमारा पार्टीशन होगा इसमें साथ नहीं रह सकते। मतलब छः को हम ज़ीरो के साथ भी नहीं डालेंगे, वन टू फाइव के साथ भी नहीं डालेंगे, इसका हम अलग ही सेट बनाएंगे। तो ये बन गया वो छः का सेट। अब बारी है सात की, राइट। तो ज़ीरो और सेवन को पहले चेक करते हैं। चलिए ज़ीरो बोल रहा है ए आएगा तो मैं एक पे जाऊंगा, और सात बोल रहा है ए आएगा तो मैं छः पे जाऊंगा। ठीक है, दोनों का आंसर ए के लिए सेम है। अब बी की बात करते हैं। ज़ीरो बोल रहा है बी आएगा तो मैं नौ पे जाऊंगा, और जबकि सेवन बोल रहा है बी आएगा तो मैं जाऊंगा पांच पे। <coughs> मतलब ए के लिए दोनों का आंसर सेम है, लेकिन बी के लिए दोनों का आंसर अलग है। तो हम सात को नेक्स्ट पार्टीशन में ज़ीरो के साथ नहीं डाल सकते। क्या वन टू फाइव के साथ डाल सकते हैं? आए चेक करते हैं।
अब हमें पता है कि भाई वन के लिए ए का आंसर क्या है, आठ, मतलब वन बोल रहा है ए आएगा तो मैं इस सेट में जाऊंगा, जबकि सेवन बोल रहा है ए आएगा तो मैं सिक्स पे ही रहूंगा, इसी सेट में रहूंगा। तो हम इस सेवन को वन टू फाइव के साथ भी नहीं डाल सकते। तो क्या हम सेवन को सिक्स के साथ डाल सकते हैं? आए चेक करते हैं। तो सिक्स और सेवन का कॉम्बिनेशन चेक करते हैं। छः बोल रहा है ए आएगा तो मैं सात पे जाऊंगा, और सात बोल रहा है ए आएगा तो मैं छः पे जाऊंगा, मतलब ए के लिए दोनों का आंसर सेम सेट में है। छः बोल रहा है बी आएगा तो मैं पाँच पे जाऊंगा, सॉरी बी आएगा तो मैं पाँच पे, मतलब इस इस सेट में जाऊंगा, और सेवन बोल रहा है बी आएगा तो मैं पाँच पे जाऊंगा, मतलब दोनों का आंसर ए के लिए सेम है और बी के लिए भी सेम है। तो नेक्स्ट पार्टीशन में हम छः और सात को साथ में रखेंगे, तो ये हो गया मेरा नेक्स्ट पार्टीशन, समझे, राइट। तो ये पी वन हो चुका। अब नेक्स्ट बात करते हैं पी टू की। कहाँ करेंगे पी टू को? यहाँ पर करते हैं अभी पी टू। अब थ्री फोर एट नाइन को चेक करेंगे। चलिए थ्री फोर को चेक करते हैं। थ्री फोर ए के लिए तीन बोल रहा है ए आएगा तो मैं दो पे जाऊंगा, मतलब इस वाले सेट में। चार बोल रहा है ए आएगा तो मैं पाँच पे जाऊंगा, मतलब इस वाले सेट में। दोनों का आंसर ए के लिए सेम है। बी के लिए चेक करते हैं। तीन बोल रहा है बी आएगा तो चार, चार बोल रहा है बी आएगा तो आठ, मतलब तीन बोल रहा है चार और चार बोल रहा है आठ, मतलब ए और बी दोनों के लिए दोनों के आंसर सेम है। तो नेक्स्ट पार्टीशन में तीन और चार हम दोनों को साथ में रखेंगे, ठीक है। अब तीन और आठ को साथ में रख सकते हैं कि नहीं ये चेक करते हैं। चलिए मैं सिर्फ बी का ट्रांजिशन रिमूव करता हूँ, तीन का तो हम रखते हैं। चलिए अब तीन के ट्रांजिशन इस तरह है, आठ के ट्रांजिशन, आठ बोल रहा है ए आएगा तो एक पे, आठ बोल रहा है ए आएगा तो एक पे, और बी आएगा तो तीन पे, मतलब इसी सेट में। तो आप देख लीजिए ए के लिए दोनों के आंसर सेम है, तीन बोल रहा है इस सेट में, आठ भी बोल रहा है इस सेट में। बी के लिए भी दोनों के आंसर सेम है, दोनों बोल रहे हैं इसी सेट में रहेंगे। तो हम तीन और एट को भी नेक्स्ट स्टेप में सेम पार्टीशन में रखेंगे, राइट। अब बारी नौ की, नाइन की, तीन के थ्री और नाइन को चेक कर दे तो पता चल जाएगा। तो तीन का रखता हूं मैं यहाँ पर, आठ का रिमूव करता हूँ, ठीक है। आठ का ये रिमूव किया और ये वाला रिमूव किया। चलिए अब नाइन, नाइन बोल रहा है ए आएगा तो मैं सात पे रहूँगा, ए आएगा तो मैं सात पे जाऊँगा। अब देखें तीन बोल रहा है ए आएगा तो मैं वन टू फाइव पे जाऊँगा इस वाले सेट में, जबकि नाइन बोल रहा है मैं यहाँ पर इस वाले सेट में जाऊँगा। तो नाइन को हमें सेपरेट करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट पार्टीशन में यहाँ पर यहाँ पर सिर्फ थ्री फोर एट रहेंगे और यहाँ पर रहेगा नाइन। तो इसका हो गया। अब करते हैं ज़ीरो का, तो ज़ीरो तो वैसा का वैसा ही रहेगा। अब बारी है वन टू फाइव की और फिर सिक्स सेवन की। चलिए वन टू फाइव ये इरेज कर दूँ। चलिए वन टू फाइव क्या साथ में रह सकते हैं नेक्स्ट पार्टीशन में कि नहीं, इसे चेक करते हैं। तो एक में से ए आया तो आठ, एक में से ए आया तो हम जा रहे हैं आठ पे। यहाँ पर दो में से ए आया तो तीन, दो में से ए आया तो तीन। यहाँ पर पाँच को भी चेक कर लेते हैं साथ में, पाँच में से ए आया तो चार, मतलब तीनों में से ए आया तो तीनों का आंसर सेम सेट है, राइट, ए के लिए। अब बी के लिए चेक करते हैं, एक में से बी आया तो दो, दो में से बी आया तो भी दो, और पांच में से बी आया तो पांच। मतलब ए के लिए भी तीनों के आंसर सेम है, बी के लिए भी तीनों के आंसर सेम है। तो नेक्स्ट ये वाले पार्टीशन में हम इन तीनों को साथ में रख सकते हैं, राइट। तो let me write one two five. अब बात करते हैं सिक्स सेवन की। चलिए <coughs> बाकी के जो है ये ट्रांजिशंस मैं रिमूव करता हूँ। सिक्स सेवन, क्या सिक्स सेवन सेम सेट में रह पाएंगे कि अलग अलग हो जाएंगे? छः में से ए आया तो सात, सात में से ए आया तो छः, तो ए के लिए दोनों का आंसर सेम है। और छः में से बी आया तो पाँच, सात में से भी बी आया तो पाँच, छः में से बी आया तो भी पाँच और सात में से बी आया तो भी पाँच। मतलब ए और बी दोनों के लिए दोनों के आंसर सेम सेट में जा रहे हैं, मतलब दोनों नेक्स्ट पार्टीशन में सेम सेट में रह सकते हैं। तो यहाँ पर क्या रखेंगे हम, सिक्स सेवन, ठीक है। तो ये हो गया मेरा P two partition. P one से पी टू पार्टीशन में चेंज आया तो हमें और एक नेक्स्ट स्टेप में जाना होगा। नेक्स्ट स्टेप में हमें इनको चेक करना होगा, थ्री फोर एट को, वन टू फाइव को और सिक्स सेवन को। लेकिन <coughs> मुझे पता है कि <coughs> आप लोग चेक करना, आपको यही आंसर वापस मिलेगा, आपको पी टू ही वापस मिलेगा। और यहाँ पर चूंकि चेंज नहीं आया, right, so yes here we will stop. तो हमारा लास्ट आंसर ये रहेगा।
ठीक है, अब आप मुझे बताइए कि इसके मिनिमल डी एफ ए में कितने स्टेट्स होंगे? तो जितने सेट्स यहाँ पर है उतने होंगे। कितने हैं? एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो ये डी एफ ए जिस लैंग्वेज को रिप्रेजेंट कर रहा था उसके मिनिमल डी एफ ए में पांच स्टेट होंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ठीक है, उसमें से स्टार्टिंग स्टेट कौन सा होगा? जीरो वाला। ये एक्सेप्टिंग स्टेट कौन से होंगे? यहाँ पर थ्री फोर एट नाइन थे, तो यहाँ पर ये थ्री फोर एट वाला भी होगा और ये नाइन वाला भी होगा। ठीक है, और पहले हमने जिस तरह से ड्रॉ किया था डी एफ ए को उस तरह से आप ड्रॉ कर सकते हो। पांच स्टेट लेकर के उसके ट्रांजिशंस ड्रॉ कर दीजिए, बात खत्म। एक्सेप्टिंग स्टेट कौन से होंगे मैंने बता दिया, स्टार्टिंग स्टेट कौन से होंगे बता दिया। ठीक है, तो आपको इस तरह का एल्गोरिदम अप्लाई करना है to find out the minimal D F A. ठीक है, और और हम इसके ऊपर के काफ़ी सारे क्वेश्चंस करेंगे जब हम डी एफ ए के साथ रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। ठीक है, thank you.